नमस्कार मित्रों, मैं अविनास रेंजन गुपता, आप सभी का अपने चैनल पर हर्दी कवी नंदन करता हूँ आज के इस व्याकरण सीरीज के अंतरगत हम इस व्याकरण पार्ट का अध्योपांध अध्यन करने वाले हैं आप इस व्याकरण पार्ट को बड़े अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए क्योंकि वीडियो के अंत में इससे जुड़े हुए कुछ वाक्सिट भी आपको दिये जाएंगे जो आपको व्याकरण को समझने में और भी सहायता प्रदान करेंगे तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें नमस्कार आप आगे हैं मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन पर और यहां हम हिंदी का एक बड़ा ही इंट्रेस्टिंग अध्या है आसरे सब्द जिसे अंग्रेजी में फिलर्स कहते हैं उसके बारे में अध्यन करने वाले हैं तो सुरू करते हैं सबसे पहले हम यह जानने की कोशिश करेंगे कि आसरे सब्द होता क्या है जब कोई व्यक्ति बाचीत के दौरान या न समझ पाए कि अब क्या कहें कैसे कहें या उचीत सब्द के न मिलने पर कुछ ऐसे सब्दों या वाक्यांसों का प्रियोग करता है जिसका विशय से प्रत्यक्ष रूप से कोई संबंद नहीं होता उसे ही हम आसरे सब्द कहते हैं अगर हम लोग इसे संक्षिप्द में कहें तो बात्चीत के दौरान हम लोग कभी-कभी हा तो हा मैं क्या कह रहा था यही आसरे सब्द कहलाता है अब हम लोग यहां देखते हैं हिंदी में प्रचलित कुछ आसरे सब्द देखिए हिंदी का सबसे प्रचलित आसरे सब्द है हा तो मैं क्या कह रहा था हाँ, तो मैं कह रहा था न, वो हमारे घर आई थी न, बस फिर क्या, और सब ऐसे ही है, बस यही है, आदि, इसके अलावा भी हिंडी में बहुत सारे आसरे सब्ढे हैं, वकता अपनी रूची के हिसाब से या अपनी आदत के हिसाब से आसरे सब्ढों का प्रियोक करता है, इंग्लिस में conversation कर रहे होंगे और like का प्रयोग करते हैं जैसे you know that, you know, you know what, you know, you know something ऐसे कहके वो लोग fillers का प्रयोग करते हैं I mean, कुछ लोगों को आप देखेंगे, वो I mean का प्रयोग बहुत करते हैं I mean, you know, जब उसे बोलने के दोरान कुछ समझना आता है कि अब मुझे क्या बोलना चाहिए, या क्या कहना चाहिए, या उप्योगत सब्द नहीं मिलता है तब वो I mean, okay, so, actually, basically, and, right, then, ये सब अंग्रेजी के कुछ प्रचलित आसरे सब्द है आसरे सब्द के प्रयोग का कारण, ऐसा क्या होता है कि हम लोग आसरे सब्दों का प्रयोग करते हैं, देखे, इसके दो कारण होते है जब हमारा भासा पर अधिकार नहीं होता, जब हमारा किसी लेंग्वेज पर कमांड नहीं होता, या किसी विशे पर हमारी अवधारना सपष्ट नहीं होती मतलब किसी विशे पर किसी टॉपिक पर जब हमारा कॉंसेप्ट क्लियर नहीं होता, तो उसके बारे में जब हम बाचित करते हैं, वारतालाप करते हैं, विशारों का आदान प्रदान करते हैं, तो हमें आसरे सब्दों का प्रयोग करना पड़ता है क्योंकि हमें उस समय या तो exact word या क्या कहें कैसे कहें या वाके सनरचना वाके नड़ने करने में जो देरी होती है उस समय हम लोग आसरे सब्दों का प्रयोग करते हैं क्या नहीं कहना है जब हम लोगों को उचित सब्द नहीं मिल रहा है हम लोग वाकिनरने नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसे में आसरे सब्दों के प्रियोग से हमारा जो वारतालाप है वो जारी रहता है उसमें विराम नहीं आता है यही उद्देश यह है आसरे सब्दों के प्रियोग का अर्थात आसरे सब्दों के प्रियोग कौन करता है पहला बालक या किशोर अर्थात बच्चे या जो टीनेजर्स होते हैं मुख्यता बाचित के दावरान जब उनका मस्तिस्क सही सब्द या सही वाके रचना के निड़ रहता है या वो सही सब्द या सही वाक्य को ढूंडने में स्कैनिंग करने में समय लगा रहे होते हैं तो ऐसे आवसरों पर वो आसरे सब्दों का प्रयोग करते हैं क्योंकि बालक होते हैं या जो टीनेजर्स होते हैं उनका भाशा पर उतना अच्छा कमांड नहीं बन पाता ह या किसी विशे पर उनकी अवधरना या सब्जेक्ट पर कॉंसेप्ट उतना विश्तृत नहीं होता है इसलिए वो आसरे सब्दों का प्रयोग करते हैं अर्थात अपनी मातरी भासा में तो वो फ्लुएंट होता है वो धारा प्रवाह कह सकता है समझ भी सकता है लेकिन जब वो किसी दूसरी भासा में अपने विचारों का आदान प्रदान करता है तो अक्सर कुछ ऐसे वाक्यों के आगे आकर रुख जाता है कि अब उसे क्या कहन क्योंकि उसे उचीत सब्द नहीं मिलता है या उचीत वाक के नहीं मिलता है विशेस द्रश्टव्य देखिए आसरे सब्दों के अत्याधिक प्रयोग से आपके संप्रेश्ण का अवसल में निहित खामियों का बोध होता है एक बात याद रखेगा माल लिजे आप कहीं इंटरव्यों में जा रहे हैं और वहाँ अगर आप बार बार आसरे सब्दों का प्रयोग करते हैं तो जो इंटरवीवर है वो यह समझ जाता है कि भाशा पर या कॉंसेप्ट पर आपका कमांड उतना अच्छा नहीं है वारतालाप में आसरे सब्दों के कम से कम प्रयोग के लिए चारो कौशलों अर्थात लेंग्वेज के जो चार स्किल्स हैं उन पर आपकी कमांड अच्छी होनी चाहिए पहला है स्रवन जिसे कहते हैं लिसनिंग, दूसरा है वाचन जिसे कहते हैं स्पीकिंग, तीसरा है पठन जिसे कहते हैं रिडिंग और चौथा है लेखन जिसे कहते हैं राइटिंग अगर आप किसी भी भासा के इन चारो कॉसलों पर अच्छे से अध्यन कर लेते हैं या किसी टॉपिक पर जब आप बातचित करने की कोसिस करते हैं या बातचित करने वाले हैं तो उसके सभी पहलूओं पर अच्छे से विचार कर लेते हैं तो आपकी आश्रे सब्दों का प्रियोग करने की जो आदत है वो बहुत कम हो जाएगी उमीद करता हूँ आपको मेरा ये छोटा से वीडियो अच्छा लगा होगा आप कमेंट सेक्षन में एट लिस्ट आपके द्वारा प्रियोग में लाए जाने वाले दो आश्रे सब्दों के बारे में मुझे जरूर सुचित करें धन्यवाद